नमस्कार। सो, ये वीडियो स्पेशली मैं बना रहा हूँ क्योंकि अब Round 2 का रिजल्ट आज यूपी और पंजाब का भी आ जाएगा, राजस्थान का ऑफलाइन चल रहा है तो उसमें cut off बाद में पता चलती है। सो अब प्रैक्टिकली नॉर्थ इंडिया के तो सारे कहता हूँ कि निपट गए, और जो ओपन या क्लोज स्टेट है राजस्थान हम जानते हैं Round 2 में ओपन हो जाता है। मध्य प्रदेश क्लोज ही रहता है, फिर वहाँ मेधावी छात्र योजना के चक्कर में कभी cut off नीचे गिरती नहीं, क्योंकि सभी बच्चे प्राइवेट सीट अफोर्ड कर लेते हैं, है ना। तो मध्य प्रदेश का इसलिए मैं ज़्यादा ट्रैक करता ही नहीं हूँ, वो तो मध्य प्रदेश के लोगों के लिए है वो स्टेट, अदर देन वे जो एन का जुगाड़ जो हम सब जानते हैं। अब ये वीडियो इस समय बनाने का पर्पज़ है वही उन्हीं बच्चों के लिए जो 170, 190 की रेंज में थे फिलहाल उनको, और जिन्होंने यूपी नहीं लिया। देखिए यूपी जो ले लेता है एक बार उसको तो लगता है कि भाई मेरे फीस फंस गई है, और यूपी के रूल आप जानते ही हैं, अब Round 2 भी हो गया तो अब आप यूपी की सीट छोड़ सकते हो अभी भी मॉपअप से पहले, बट फिर जो भी आपने फीस पे करी थी वो तकरीबन सारी ही डूब जाती है पहले साल की। बट ठीक है, कुछ लोग वो रिस्क भी लेते हैं, वो खर्चा भी करते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको बेटर कॉलेज मिल सकता है, जो कि इस साल पूरी उम्मीद है जी कि मिल सकता है, क्योंकि जिस तरह से जो स्पीड चल रही है ना, सबसे पहले देखिए हम पांचों नॉर्थ इंडियन स्टेट्स की बात करें, मतलब हिमाचल, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश एंड राजस्थान, छहों पकड़ लीजिए तो सबसे फास्ट इस बार हिमाचल चल रहा है। और हिमाचल में एक ही प्राइवेट कॉलेज है MMU Solan, जिसमें एनआरआई सीटें होती हैं 23, जो अभी तक शायद एक भी नहीं भरी है। तो सारी सीटें मॉपअप राउंड में आती हैं। Round 2 में 230 cut off गई थी, लेकिन एडमिशन्स नहीं हुए हैं। और जब Round 2 का 3 का सीट मैट्रिक्स आएगा जो 2-3 दिन बाद आएगा, इतनी जल्दी वो तो नहीं लॉन्च कर सकते हैं ना, कम से कम उन्हें एमसीसी Round 3 का तो वेट करना ही पड़ेगा। बट एमसीसी Round 3 के तुरंत जिस तरह से हिमाचल इस बार फास्ट चल रहा है, तो हिमाचल का मॉपअप ये पक्की बात है कि बाकी सभी स्टेट से पहले हो जाएगा, मतलब हरियाणा, यूपी, उनको डेट्स को तो करना पड़ेगा कि वो उतना फास्ट नहीं जा सकते, तो एमसीसी के तो पीछे चलना पड़ेगा। अब आप सबके लिए मैं बता दूं कि हिमाचल में जब मॉपअप आता है, बाकी बाकी सब जगह पर कहते हैं काफ़ी कॉलेजेस हैं, तो हरियाणा में 5 प्राइवेट कॉलेज है, यूपी में तो 30 हैं, राजस्थान में भी बहुत सारे हैं। तो कॉमन मॉपअप तक भी कॉमन होता है, ये स्ट्रे मॉपअप होते हैं जो हमेशा कॉलेज लेवल पे होते हैं, जो मैं कई बार आपको समझा चुका Round 4। पर हिमाचल में चूंकि मोस्ट ऑफ दी सरकारी सीटें ना भर जाती है Round 2 में, मोस्ट ऑफ दी, क्योंकि उनका कल्चर ही ऐसा है, कम नंबरों पे भर जाती हैं, कोई छोड़ता नहीं है उसकी सीट। और फिर एक ही प्राइवेट कॉलेज है, तो प्राइवेट कॉलेज अपना मॉपअप राउंड ना खुद करता है, क्योंकि मतलब हिमाचल गवर्नमेंट अपने बीडीएस कॉलेजेस का और उसका करा देती है मॉपअप सेंट्रल, लेकिन MMU Solan कई सालों से अपना मॉपअप खुद करता है, अपने कॉलेज में ही करता है, सोलन कैंपस में ही करता है।
और बस मैं आपको वीडियो में इतना ही बोल पाऊंगा, बहुत खुल के नहीं बता सकता। और हम सभी जानते हैं, तो पहले मेरे वीडियोस में आपने देखा ही है कि नॉर्थ में अगर दो कॉलेज जहाँ पर हमें सीट मिल जाती है कम नंबरों पे बैकडोर से, तो यही है MMU Solan और MMU Ambala, क्योंकि जो इनके ओनर हैं वो they are open to you know fishy things. तो मॉपअप में भी वही होता है। देखिए दो तरीके से होता है, एक तो होता है कि खुला, जैसे कहते हैं कि आपके नंबर बहुत कम है और हम शुरू से जानते हैं कि लाला जी वो फिफ्टी लाख रुपीज़ ऊपर मांगते हैं। उस केस में क्या होता है कि इट इज़ मोर ऑफ कि वो सीट ब्लॉक की जाती है आपके लिए और एक 500 नंबर वाले को एडमिशन कराया जाता है और फिर वो लास्ट में आके सीट छोड़ता है। तो एक वो सिस्टम होता है। और एक सिस्टम ये भी होता है कि मॉपअप के दौरान भी इंफॉर्मेशन ही जो है, क्योंकि जैसा मैंने आपको कहा कि आप ढूंढते रह जाएंगे, आपको इन्फॉर्मेशन ही नहीं मिलेगी कि मॉपअप राउंड कब होने वाला है सोलन का। दो दो दिन पहले, एक एक दिन पहले वो वेबसाइट के किसी कोने में रात को डाला जाता है और सिर्फ जिन स्टूडेंट्स ने पहले बात कर लिया उनको पता चल जाता है थ्रू काउंसलर्स और थ्रू डायरेक्टली। डायरेक्टली जाएंगे तो यही इन्फॉर्मेशन देने के जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी हाई हैं। जो हम जैसे काउंसलर्स हैं वो भी हेल्प करते हैं आपकी to crack this mop up round seat, जिसमें मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, द पर्पस होता है कि आपको इन्फॉर्मेशन देना समय से, ताकि आप लोग उस दिन वहाँ पर मौजूद हो पाए, वरना लोग मौजूद ही नहीं हो पाते हैं। और ये सबका भी एक चार्जेस होते हैं। तो जो भी इस समय MMU Solan लेना चाह रहा है, जो हरियाणा में जिसने भी यूपी नहीं लिया, मैं तो बाबा कह रहा हूँ यार यूपी ले चुके, उत्तराखंड वगैरह का रिजल्ट अभी आया है, तो उस रिजल्ट से यही साबित हो रहा है कि जो ओपन है सोलन की फीस देने के लिए, और हरियाणा में जिसके भाई 170 180 marks आए हैं, मैं बार बार उनको समझाता हूँ कि आप ट्राई कीजिए सोलन, क्योंकि हरियाणा की सीट तो कहीं नहीं गई इस बार, झज्जर पानीपत दोनों खाली जाने वाले हैं। तो राउंड फोर क्या वो तो मतलब काउंसलिंग खत्म होने के चार दिन पहले आप डायरेक्टली जाएंगे, फीस दे के भी वहाँ पर सीट ले पाएंगे। तो जिनको खासकर यही दो कॉलेज मिले हैं अभी, झज्जर और NC, they can definitely have a try. देखिए सोलन बिल्कुल महंगा पड़ता है, ये दोनों कॉलेज पचहत्तर लाख में हो जाते हैं, सोलन पचानवे लाख का खर्चा है, लेकिन जो अफोर्ड कर सकते हैं। और डेफिनेटली क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो जो लोग अपने स्टूडेंट के लिए, बच्चे के लिए क्वालिटी ऑफ एजुकेशन देख रहे हैं, 200 के नंबरों की रेंज में है कि भाई आदेश नहीं मिलना, एसजीटी का भी फाइट रहेगा, और एसजीटी भी उतना ही महंगा पड़ता है नाइन्टी लाख का, और एसजीटी भी जैसे मैंने कहा राउंड थ्री में मिल ही जाएगा 220 230 नंबर पे भी, क्योंकि एनआरआई सीटें कन्वर्ट होंगी, शायद 200 पे भी गिर जाएगा। तो अगर आप पहले उससे पहले सोलन का चांस लेना चाहते हैं और एक रीजनेबल चांस लेना चाहते हैं, और जहां आप 95 लाख भी खर्च करने को तैयार हैं, so do contact us on nine six four three three six two three two zero, और हम आपको हेल्प करेंगे ये इन्फॉर्मेशन गैप को फुलफिल करने के लिए, और जो भी चार्जेस हैं वो आपको बताए जाएंगे फ़ोन पे। Okay, so best wishes, best of luck, आपका दिन शुभ हो बचे हुए टाइम में MBBS दो हज़ार दो हज़ार बाईस एडमिशन्स के लिए। Bye bye, have a nice day.